Hello friends, welcome back to the tech SabKuch channel. Finally दोस्तों, poco ने अपना poco m3 Pro 5G smartphone को लॉन्च कर दिया है। हालांकि इस स्मार्टफोन की लीक्स वगैरह काफी ज्यादा निकल कर आ रही थी, वहीं इस स्मार्टफोन को ग्लोबली लॉन्च किया गया है और इस स्मार्टफोन की प्राइस 159 यूरो से स्टार्ट होती है। इसके अलावा इस स्मार्टफोन की प्राइस इंडिया में क्या रहने वाली है और इस फोन को इंडिया में कब तक लॉन्च किया जाएगा, सब कुछ आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को डिटेल में बताने वाला हूं, इसलिए वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। वीडियो को एंड तक जरूर से देखें और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को Subscribe कर बेल आइकन को जरूर दबाएं। गाइस, सबसे पहले बात कर लेते हैं इस स्मार्टफोन के लुक और डिजाइन की। तो यहाँ पर फिर से poco ने एक नए तरीके का डिजाइन दिया है अपने इस नए स्मार्टफोन में, जहां पर इसके बैक में पॉलीकार्बोनेट बॉडी मिलती है जो कि ग्लोसी बैक पैनल है, साथ ही में बिग कैमरा हाउसिंग और poco की ब्रांडिंग दी गई है। और poco की तरफ से आने वाला येलो कलर भी काफी ज्यादा वाइब्रेंट लग रहा है। वहीं poco हर बार एक नया डिजाइन अपने फोन को लेकर आता है जो कि देखने में काफी ज्यादा प्रीमियम भी लगते हैं। ना बात कर लेते हैं अब इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले की। तो इस स्मार्टफोन में 6.5 इंच का फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिलता है जो कि 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में आता है और इसमें डायनेमिक स्विच टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल भी किया गया है, जिससे कि फोन में ऑटोमेटिक रिफ्रेश रेट स्विच हो जाएगा। वहीं इसमें सेंटर पंच होल डिजाइन दिया गया है। वैसे इस स्मार्टफोन में अगर सुपर एमोलेड डिस्प्ले भी हो जाता तो काफी सही रहता। इसके अलावा बात कर लेते हैं इस स्मार्टफोन के सबसे मेन हाईलाइट फीचर यानी कि इसके परफॉर्मेंस की। तो, तो इस स्मार्टफोन में मीडियाटेक की तरफ से आने वाला डायमेंसिटी 700 प्रोसेसर देखने को मिलता है जो कि एक 5G चिपसेट है और ये चिपसेट 7 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है और 2.2 गीगाहर्ट्ज पर क्लॉक है। तो यहाँ पर परफॉर्मेंस वाइज ये चिपसेट काफी कमाल का रहने वाला है। वैसे इस प्रोसेसर को कंपेयर किया जाए क्वालकॉम के प्रोसेसर से तो यहाँ पर स्नैपड्रैगन 732G वाली परफॉर्मेंस हमें देखने को मिलेगी। यहाँ पर डायमेंसिटी 700 में हमें 5G का एडवांटेज मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं अब इस स्मार्टफोन के रैम और रोम की। तो इस स्मार्टफोन में हमें L P D D R four X RAM with U F S two point two वाली स्टोरेज टाइप देखने को मिलता है, जहां पर four plus sixty four G B और six plus one twenty eight G B दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं। साथ ही में माइक्रो एसडी कार्ड के जरिए आप मेमोरी को एक्सपेंड भी कर सकते हैं। वहीं ये phone out of the box Android 11 with MIUI 12 पर रन करता है। हालांकि poco अपने खुद के ओएस पर भी काम करना स्टार्ट कर दिया है जो कि इस साल के एंड तक हमें देखने को मिलेगा। ना बात कर लेते हैं हम इस स्मार्टफोन के कैमरा की। तो इस स्मार्टफोन के बैक में हमें ट्रिपल कैमरा का सेटअप देखने को मिलता है, जिसमें कि 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया गया है। तो यहाँ पर कैमरा में इतना कुछ चेंजेस नहीं देखने को मिलता, यही सेम सेटअप हमें poco M3 में भी दिया गया था और वहीं इसके फ्रंट में 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। ना बात कर लेते हैं अब इस स्मार्टफोन के बैटरी की। तो इस स्मार्टफोन में हमें पाँच हजार एम एच की बैटरी मिलती है, जिसको कि आप 18 वोट फास्ट चार्जर से चार्ज कर सकते हैं। वहीं इंटरेस्टिंग इसके बॉक्स में हमें 22.5 वोट का चार्जर देखने को मिलता है जो कि काफी सही है। इसके अलावा इसमें dual five G, triple card slot, U S B type C, three point five M headphone jack, N F C, I R blaster, side mounted fingerprint sensor और फेस अनलॉक जैसे फीचर मिल जाते हैं। तो यहाँ पर अगर कंपेयर करें इसके पुराने मॉडल से यानी कि poco M3 से, तो इसमें हमें सिर्फ प्रोसेसर और डिस्प्ले का चेंजेस देखने को मिलता है। इसके अलावा ये almost same to same smartphone है। वहीं अब इसके प्राइस की बात करें तो इस स्मार्टफोन का four plus sixty four G B variant one fifty nine euro से स्टार्ट होता है और six plus one twenty eight G B variant one seventy nine euro से स्टार्ट होता है। अगर इंडिया प्राइस की बात की जाए तो इस स्मार्टफोन को कंपनी पंद्रह हज़ार के अंदर ही लॉन्च करने वाली है। बाकी इंडिया में ये फोन हमें इस महीने के एंड तक देखने को मिल सकता है। वहीं पंद्रह हज़ार से कम प्राइस में अगर आपको 5G कनेक्टिविटी के साथ में कमाल की परफॉर्मेंस भी चाहिए तो आप इस फोन का वेट कर सकते हैं। बाकी पंद्रह हज़ार की कीमत में हमें इस टाइम पर काफ़ी अच्छे अच्छे स्मार्टफोन देखने को मिल रहे हैं, जिसमें कि डिस्प्ले, परफॉर्मेंस, बैटरी वगैरह सब कुछ काफ़ी बढ़िया देखने को मिलती है।
बट वो सभी फोर जी स्मार्टफोन है। बट मेरे अकॉर्डिंग अभी के लिए 5G स्मार्टफोन पर पैसे इन्वेस्ट करना सही नहीं रहेगा, क्योंकि इंडिया में अभी 5G नहीं है। बाकी आपकी क्या है राय poco m3 Pro 5G smartphone के बारे में बताना नीचे कमेंट बॉक्स में, और वीडियो अच्छी लगी हो तो यार प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। मैं मिलता हूं आपसे एक और ऐसी नई वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.